उनको बोलने के लिए माईक तक नहीं दिया जाता। तारानकन उन्होंने बताया कि वर्ष 2018 के बाद आशाओं का मांदियर एक पैसा भी नहीं बढ़ाया गया है जबकि महंगाई लगातार बढ़ती जा रही है। इससे आशावकरों में भारी रोश है और सरकार आशावकरों की मांद मानने की बजाए गुंडागर्दी पर उतरी हुई है। और आशा वकर्स को Global Health Leaders का आवार्ड दिया था। इसके बावजूद सरकार उनके बुनियादी कामों के अतिरिक्त रोज नए नए काम आशा वकर्स पर थोप रही है। सरकार की हत्धर्मिता से आम जनता को हुने वाले नुकसान से प्रदेश सरकार को कोई फर्थ नहीं पड़ता देख रहा लेकिन आशा वकर्स भी अपनी मांगू से पीछे हटने वाली नहीं है। जब तक आशा वकरों को पक्के कर्मचारी का दरजा नहीं दिया जाताया जुलाना CHC की प्रधान रेनू वा संचालन सुमन देवी ने किया। धरने को संबोधित करते हुए आशा वकर यूनियन की जिला प्रधान नीलम वा जिला सचिव राजबाला ने बताया कि एक तरफ संसद में महिलाओं को 33 प्रतिशत आरक्षन देने की बात केंड सरकार कर और दूसरी तरफ महिलाओं को रोल पर बैथा रखा है। महिला आरक्षन भी भाजबा सरकार का एक तरह का जुमला है क्योंकि जब तक देश में जनगर्ना पूर नहीं होती तब तक महिला आरक्षन लागू नहीं होता लेकिन केंड सरकार 2021 को हुने वाली जनगर्ना अब त उठाकर बाहर फेकने की बात खुद प्रदेश के मुख्य मंत्री मनोहर लाल खटर करते हैं। आशा वकर जब जन समवात कार्यक्रम में अपनी बात रखने जाती है तो आशा वकर्स आज अपनी मांगों को लेकर जीन में आए बिचली मंत्री रंजीत सिंग चोटाला को ग्यापन देने के लिए ब्यारडिये में प्रदर्शन लेकर जा रही थी लेकिन पुलिस प्रशासन ने आशा वकरों के साथ बदसलूकी की और मेल पुलिस कमचारियों ने महिला आशा वकरों के साथ हाठा पाई की आपको ग्यात है पिचली आठ अगस्त से जारी आशा वकरों की हरताल को आज चौवालीस दिन हो गए लेकिन हर्याना सरकार ने आज तक आशा वकरों से कोई बात नहीं की जिस कारन आशाओ में भारी रोश रोश है लेकिन आशा वकरों ने रेस्ट हाउस पर भी प्रदर्शन किया तो आखिर में बिजी मंत्री ने आशा वकरों के प्रतीनिधी मंदल से बात करनी पड़ी। बिजी मंत्री ने आशा वकरों से कहा कि आपकी मांग मेरे कार्यक शेत्र में नहीं है, इसलिए मैं कुछ नहीं कर सकता, लेकिन आपका मांग पत्रमुख्य मंत्री के पास जरूर पहुचा दूँगा. तारानकन पुरुष पुलिस कर्मचारियों द्वारा आशा वकरों के साथ की गई हाथा पाई की 26,000 रुपे मासिक नहीं किया जाता तक तक हर्ताल ने आशा वकर नहीं उठेगी इसके अलावा आशाओ की रिटायर्मेंट की उम्र 65 वर्ष की जाए तथा आशाओ पर थोप जाने वाला ओनलाइन काम खत्म नहीं किया जाए आशा वकरों के मांगों का मनरेगा श्रमिक यूनियन ने भी समर्थन किया और यूनियन के नेता अशोक रूपगर ने आशाओं के धरने लो संबोधित किया